सबसे पहले अपना computer या फिर mobile में Google खोल लेना है Chrome उसके बाद में परिवहन सेवा लिखना है जो आपको दिख रहागा spelling वैसा लिखना है खोलने के बाद आपको सुरू में जो home परिवहन सेवा ministry of roadway transport इसमें जो option आ रहा है उसमें क्लिक करना है आपको लोकेशन मंग रहा है तो आपना जो कर सकते हैं क्लिक करने के बाद आपको जो परिवहन का side है मिनिस्टर पर road, transport and highways वह आपका खुल जागा उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे दिखागा drivers and learning license यह option में आपको क्लिक करना more पर क्लिक करने के बाद आपका जो learning license या license का जो state है आपको चुन लेना कौन सा state आपका है वह जैसे आप state में क्लिक किजेगा तो आपको वहाँ आपको यहाँ पर डालना है तो आपको यहाँ आपको यहाँ पर डालना है लर्निंग लासेंस का अलग application number होगा और डावी लासेंस का अलग होता है तो आपको जो यहाँ पर डालना है जिसका भी इस्टेटरस देखना है तो यहाँ पर अपना application number उसके बाद यहाँ पर आपका date of birth जो होगा वह इसमें आपको डालना है इसके बाद आपको capture फिल कर ल लागेगा सारा कुछ अप्लिकेशन नंबर फोटो अगरा जो घिचवाए है अपलोड हुआ सारा कुछ दिख जाएगा यहाँ पर लाइनिंग लासेंस का यह हम अपना देख रहे हैं देखिए आप दिखा रहा है हम फिल किये थे एक छे को उसके बाद अपलोड डॉकुमे लाइनि चैनल का ठिखाए है सारा कुछ पयमेंट किया हुआ है मेरा लाइनिंग टेस्ट होता है वहाँ पे आपका मलब पासा हुआ है तेस्ट दे दिये हैं उसका result मेरा complete होके यहां पर upload नहीं किया गया है वहीं दिखा रहा है यहां पर आपको rate color का जो दिख रहा है